इस वीडियो में आज हम देखेंगे पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर के संवृत गुण यानी क्लोजर प्रॉपर्टी के उदाहरण। विपुल और मीना एक खेल खेल रहे हैं। पहले विपुल कोई भी दो पूर्ण संख्याएँ बोलता है और उनका गुणन यानी मल्टीप्लिकेशन करता है। फिर मीना दो पूर्ण संख्याएँ बोलती है और उनका गुणन करती है। जब भी किसी को गुणन का परिणाम एक पूर्ण संख्या प्राप्त होती है, उसके अंकों में एक से वृद्धि होती है। अगर पहली पारी विपुल की हो तो क्या आप बता पाएँगे पांचवी पारी के अंत में किसके अंक ज़्यादा होंगे? चूँकि पूर्ण संख्याएँ गुणन के अंतर्गत संवृत हैं, यानी कि किन्हीं भी दो पूर्ण संख्याओं ए और बी के लिए ए गुणा बी भी एक पूर्ण संख्या ही होगी। इसलिए विपुल और मीना चाहे कोई भी दो पूर्ण संख्याएँ लें, हर बार उनको एक पूर्ण संख्या ही प्राप्त होगी। जैसे यहाँ विपुल ने पहली पारी में संख्याएँ दो और तीन ली और उनके गुणन का परिणाम छह आया, इसलिए विपुल का अंक एक से बढ़ गया। फिर मीना ने संख्याएँ तीन और चार बोली और इनका गुणन करने पर उसे बारह यह संख्या प्राप्त हुई, जो कि एक पूर्ण संख्या है। इसलिए मीना को भी एक अंक मिलेगा। अब आती है विपुल की पारी। विपुल ने संख्याएँ बोली पाँच और दो। क्या इस बार भी विपुल को एक अंक मिलेगा? विचार करें। आपने सही पहचाना। पाँच और दो का परिणाम है दस, जो कि एक पूर्ण संख्या है। इसलिए उसे फिर से एक अंक मिलेगा। इसके बाद मीना ने दो संख्याएँ बोली, दो और एक। इनका गुणन करने पर उसे परिणाम प्राप्त हुआ दो, जो कि एक पूर्ण संख्या है। इसलिए उसे फिर से एक अंक मिलेगा। अब पांचवी पारी है विपुल की। विपुल ने संख्याएँ ली शून्य और दो। क्या अब भी विपुल को एक अंक मिलेगा? सोचिए सोचिए। हाँ, आपने सही सोचा। शून्य गुना दो बराबर शून्य। चूँकि शून्य भी एक पूर्ण संख्या है, इसलिए विपुल को एक और अंक मिलेगा। इसी के साथ विपुल के अंक हुए तीन और मीना के अंक हुए दो। इस तरह से सबसे ज़्यादा अंक हुए विपुल के। अगला उदाहरण स्पष्ट करें कि पूर्ण संख्याएँ योग के अंतर्गत संवृत है। आइए इसके लिए तीन उदाहरण लेते हैं। तीनों उदाहरणों में दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ा है और उनका परिणाम भी पूर्ण संख्या ही प्राप्त हुआ है। इसी तरह से यदि हम किन्हीं भी दो पूर्ण संख्याओं ए और बी को लेते हैं और उन्हें जोड़ते हैं तो उनका योग ए धन बी हमेशा एक पूर्ण संख्या ही होगा। इसलिए पूर्ण संख्याएँ योग के अंतर्गत संवृत हैं।
अगला उदाहरण, पूर्ण संख्याएँ पाँच और शून्य विभाजन के अंतर्गत संवृत नहीं है। इस कथन को सत्यापित करें। विभाजन का अर्थ है समान रूप से बांटना। अगर आपके पास शून्य चॉकलेट है जिन्हें आपको अपने पाँच दोस्तों में समान रूप से बांटना है, तो आप अपने दोस्तों को कोई भी चॉकलेट नहीं दे पाओगे, यानी कि शून्य का पाँच से विभाजन एक पूर्ण संख्या शून्य ही होगी। क्या पाँच का शून्य से विभाजन भी एक पूर्ण संख्या होगी? विचार करें। अगर आपके पास पाँच चॉकलेट है जिन्हें आपको शून्य दोस्तों में समान रूप से बांटना है, तो आप इन्हें कभी भी नहीं बांट पाओगे, यानी कि पाँच का शून्य से विभाजन का परिणाम आपको कभी भी प्राप्त नहीं होगा। इसलिए पाँच का शून्य से विभाजन परिभाषित नहीं किया जा सकता, यानी कि पाँच विभाजित शून्य का परिणाम एक पूर्ण संख्या नहीं कही जा सकती। इसलिए पूर्ण संख्याएँ पाँच और शून्य विभाजन के अंतर्गत संवृत नहीं है। इस वीडियो में हमने देखे पूर्ण संख्याओं के संवृत गुण के उदाहरण। अगले वीडियो में इस गुण की मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।